हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि अगली क्लास में हम एक बिल्कुल नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि साइंस और जियोग्राफी का मिक्स टॉपिक है। और हम आपको पता है इस क्लास में क्या पढ़ रहे हैं, साइंस। तो मैं इस टॉपिक को आपको साइंस के नज़रिए से पढ़ाऊँगा कि साइंस के हिसाब से हम इस टॉपिक को कैसे देखते हैं। और जितने भी हमारे एग्ज़ाम्स होते हैं गवर्नमेंट जॉब्स के, इस टॉपिक से हर साल एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिख जाता है। वैसे भी आप लोग जैसे आप तैयारी कर रहे हैं, आपको भी अंदाज़ा ही होगा, आपने एग्जाम भी दिए हैं पहले। जिस बच्चे ने नहीं दिए होंगे उसको मैं बता देता हूँ बेटा, हम पढ़ने वाले हैं आज की क्लास में solar system, सौर मंडल। आपको सभी को पता है और मुझे पता है, नहीं पता है तो बता देता हूँ, ये चैप्टर है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट। इस चैप्टर में से हमारे जितने भी स्टेट्स के एग्ज़ाम होते हैं, पुलिस के एग्ज़ाम्स होते हैं, पैट का एग्ज़ाम होता है, दिल्ली पुलिस होता है, यूपी पुलिस होता है, एसएससी तक के एग्ज़ाम होते हैं, उन एग्ज़ाम्स में हमारे यहाँ पर इस चैप्टर से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो बच्चों, एक बहुत ही छोटा सा चैप्टर है परंतु बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसका नाम क्या है, द यूनिवर्स, और हम कह सकते हैं द solar system. चलिए एक बार स्टार्ट करते हैं। पहले आपको एक बार पूरे चैप्टर की समरी दे देता हूँ कि हम इस चैप्टर में पढ़ने क्या वाले हैं। बेटा, हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं अपने सन सूर्य के बारे में, अपने चांद के बारे में, हमारे पास जो आठ प्लैनेट्स हैं उनके बारे में, और उन आठ प्लैनेट्स के पास जो चांद है, मून है, सैटेलाइट्स हैं, उनके बारे में, उपग्रह हैं, उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। और आगे आप एक ध्यान रखिएगा, बात समझा देता हूँ। देखो, हमारी दुनिया जो है एक बहुत ही बड़े ब्रह्मांड में है। हमारा जो सौरमंडल है, ऐसे हमारे ब्रह्मांड में लाखों सौरमंडल हैं, जिसमें से हमारी एक गैलेक्सी है मिल्की वे गैलेक्सी, और उसमें से एक छोटा सा हिस्सा क्या है हमारा solar system. उसमें भी एक प्लेनेट है पृथ्वी, और उस प्लेनेट के पृथ्वी के कॉन्टिनेंट के देश के राज्य के ज़िले के एक कॉलोनी में रहते हैं हम। सोचो हम कितने छोटा वजूद है हमारा। ये ब्रह्मांड हमारा अनंत है, अनंत, जितना हम सोच भी नहीं सकते इतना बड़ा ब्रह्मांड है हमारा। ठीक है, तो उस बहुत बड़े ब्रह्मांड के अंदर एक छोटा सा solar system सौर मंडल है हमारा, जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं आज की क्लास में। तो चलिए शुरू करते हैं छात्रों। पहले आप लोगों को मैं डायग्राम दिखाना चाहूँगा solar system का। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे पास एक सूर्य होता है और उसके चारों तरफ चक्कर लगाने वाले आठ प्लैनेट्स होते हैं। परंतु सन 2006 में जब मैं स्कूल में पढ़ता था, उस समय पर हमारे पास नौ प्लैनेट्स हुआ करते थे, और उस नौवें प्लैनेट का नाम था प्लूटो। क्या नाम था उस प्लैनेट का? प्लूटो। लेकिन प्लूटो को प्लैनेट के ग्रुप से क्यों हटा दिया गया? क्योंकि जो प्लूटो है उसका साइज काफ़ी छोटा होता है, वो प्लैनेट की कैटेगरी में आने लायक नहीं था, और वो जो है दूसरे प्लैनेट्स की ऑर्बिट्स को भी क्या कर रहा था, कट कर रहा था। अभी हमें अभी करंट में क्या पढ़ना है, हमारे पास एक सन है, और हमारे पास उसके चारों तरफ चक्कर राउंड लगाने वाले आठ प्लैनेट्स हैं, जिसमें से पहला प्लैनेट है Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, जिनका हिंदी में उच्चारण है बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। ये हो गए हमारे आठ प्लैनेट्स और हमारा पहला है सूर्य। चलिए आगे चलते हैं इंट्रोडक्शन में, solar system के इंट्रोडक्शन में। इंट्रोडक्शन ये कहता है the solar system consist of the sun and its eight main planets. Solar system में क्या क्या होता है, और जो हिंदी वाले बच्चे हैं वो नोट्स बनाएंगे जो मैं बोल रहा हूँ उसके लिख कर, ठीक है, नहीं तो कोई इतना हार्ड चैप्टर नहीं है कि इसको हिंदी और इंग्लिश अलग होगी। सभी को पता है आठ ग्रह और एक सूर्य, ये लिखना है। solar system में क्या होता है, हमारे एक सन होता है और उसके चारों तरफ घूमने वाले आठ प्लैनेट्स होते हैं। उन आठ प्लैनेट्स के चारों तरफ भी क्या घूमते हैं हमारे मून, जिसे हम पृथ्वी पर क्या कह देते हैं मून, और, और प्लैनेट के केस में उनको क्या बोल देंगे उपग्रह या सैटेलाइट, ठीक है। उनके पास सैटेलाइट होती है, एस्टेरॉइड्स होते हैं, कोमेट्स होते हैं, मीटियोर्स होते हैं, धूमकेतु होते हैं, उल्का पिंड होते हैं, पुच्छल तारे होते हैं और छोटे-छोटे प्लैनेट्स भी होते हैं। ड्वार्फ का मतलब होता है छोटे या dwarf planet. The sun is at the one of the two center of the solar system and the planets revolving around it in elliptical, elliptical orbits. जो हमारा सन होता है, सन के चारों तरफ जो प्लैनेट चक्कर लगाते हैं वो कौन सी डायरेक्शन में या कौन से साइज में लगाते हैं, उसका नाम है एलिप्टिकल ऑर्बिट्स, या किस शेप में लगाते हैं उसका नाम क्या है, एलिप्टिकल ऑर्बिट्स। यहां से बनता है आपके क्वेश्चन, अंडाकार जिसे बोलते हैं, अंडाकार। तो हमारे प्लैनेट्स जो हैं सूर्य के चारों तरफ गोल नहीं घूमते हैं, एलिप्टिकल घूमते हैं, अंडाकार घूमते हैं, अंडाकार। इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। आगे चलते हैं, ये बताना चाह रहा है कि चलिए आगे इस चैप्टर के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। पहला पॉइंट है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस चैप्टर के जो हम नोट्स बोल सकते हैं, notes, important points, star points है। पहला, the closest planet to the sun is Mercury and the farthest is Neptune. जैसे कि आप जानते हैं, अभी डायग्राम में देखा आपने, सबसे सन के सबसे पास प्लेनेट का नाम क्या है, मरकरी, बुध, और सबसे दूर वाले प्लेनेट का नाम वरुण, नेपच्यून। आसान सा है, पेपर में आ गया अगर ऑप्शन में कि जो सूर्य है उसके सबसे नजदीक के प्लेनेट का नाम क्या है, तो आप क्या लगाएंगे उसमें, बुध यानी कि मरकरी, और जो सबसे दूर का प्लेनेट है यानी कि नेपच्यून, वरुण। आगे चलते हैं। Pluto is a dwarf planet relegated from its status as the ninth planet. अब इसको ड्वार्फ प्लेनेट कहते हैं। रेलेगेटेड का मतलब होता है उससे उसका स्टेटस छीन लिया गया नोवो प्लेनेट का। The eight planet of the solar system are Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune.
ओके, अब आगे चलते हैं अगले पॉइंट्स पे। सन के बारे में पढ़ते हैं कि ये सन क्या बला है भैया, ये सन किस बला का नाम है, क्या बोलते हैं सन को, क्या क्या इसकी प्रॉपर्टी होती है, सन से हमको क्या मिलती है, लाइट ऊर्जा मिलती है, सन का टेम्परेचर कितना होता है। चलिए, the sun is the primary source of energy for life on earth. हमारी पृथ्वी पर जीवन का मेन सोर्स क्या है एनर्जी का? सन। अगर सन नहीं होगा तो प्लांट्स नहीं होंगे, प्लांट्स नहीं होंगे तो हम नहीं होंगे। तो सन ही क्या है? Primary source of energy on earth. It is the closest star to the earth. चलो आपको एक बात बता देता हूँ, हमारा सन किसी दूसरी दुनिया के लिए एक तारे का काम करेगा, और जो दूसरी दुनिया के तारे हैं वो हमारे लिए, दूसरी दुनिया के सन हैं वो हमारे लिए किसका काम करेंगे? तारों का काम करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि जो दुनिया में जितने भी सूर्य हैं वो सब क्या होते हैं? तारे ही होते हैं। तो हमारा सूर्य भी एक तारा ही है, या सारे तारे भी सब एक सूर्य ही हैं। तो हमारी पृथ्वी के सबसे पास वाला सूर्य या सबसे पास वाला तारा कौन सा है? हमारा खुद का sun. So the closest star to the earth is sun. ये कितनी दूर होता है? About 150 million kilometres from earth. इसका डिस्टेंस पृथ्वी से कितना होता है? 150 मिलियन किलोमीटर। 150 मिलियन किलोमीटर, समझ सकते हैं कितनी दूर है हमसे। आगे, the temperature of the sun's visible surface photosphere is about 6000 degree Celsius. देखो मान लो ये सन है, डायग्राम देखो, और सन से जिस वाले एरिया से हमको चमक आती है उसको बोलते हैं फोटोस्फीयर। फोटो का मतलब होता है लाइट, स्फीयर का मतलब होता है गोला। जिस गोले से हमको लाइट आती है या उसका ऊपर का सरफेस है उसको बोलते हैं फोटोस्फीयर। उसका टेम्परेचर कितना होता है? 6000 डिग्री सेल्सियस। इंपॉर्टेंट है, लिख लेना। आगे चलते हैं। The outer layer of the sun's atmosphere known as the corona. अब इसके कोरोना के बारे में जानते हैं। ये रहा सन, सन के ऊपर लग गया ग्रहण, ग्रहण लग चुका है सन पे। ग्रहण के बाद जो सन की ये बाहर वाली लाइट चमकती है ना, ये, ये बाहर वाली लेयर होती है ग्रहण के बाद, उसी को बोलते हैं कोरोना। आगे बढ़ते हैं, अबाउट 2 मिलियन डिग्री सेल्सियस, और इसका टेम्परेचर कितना होता है? 2 मिलियन डिग्री सेल्सियस। आपको तीनों टेम्परेचर याद रखने हैं, पहला है सरफेस का, दूसरा है कोरोना का, ये कोरोना वायरस वाला कोरोना नहीं है, ठीक है ना। और अगला है the core of the sun is the centre. अब मान लो ये सन है, इसके बीच का, इसके केंद्र का टेम्परेचर कितना है? 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस, 15 मिलियन डिग्री। तो हमारे पास तीन टेम्परेचर हो गए, 6000 डिग्री, 2 मिलियन डिग्री, 15 मिलियन डिग्री। ठीक है छात्रों, चलो आगे चलते हैं। हिंदी वाले भी नोट कर लेंगे।
अब पढ़ते हैं प्लैनेट्स के बारे में। प्लैनेट्स के बारे में पढ़ना ही क्या, वो तो आपको सभी को पता है, नहीं पता है तो एक बार दोबारा यहाँ जाके बता देता हूँ। हमारे पास भैया आठ प्लैनेट्स हैं जिनको हम दो हिस्सों में बांट देते हैं, इनर प्लैनेट्स और आउटर प्लैनेट्स। इस लाइन के इधर वाले प्लैनेट्स को बोलते हैं हम इनर प्लैनेट्स, इस लाइन के उधर वाले प्लैनेट्स को बोलते हैं आउटर प्लैनेट्स, क्योंकि इन दोनों प्लैनेट्स के बीच में एक दीवार होती है बड़े बड़े पत्थर की, एस्टेरॉइड्स की, धूमकेतु की दीवार होती है, ठीक है। तो इससे इधर वाले प्लैनेट्स को बोल दिया हमने इनर प्लैनेट्स, इनको क्या बोल दिया हमने? आउटर प्लैनेट्स। नाम से ही पता लग रहा है, बाहर वाले, अंदर वाले। और ये सारे प्लैनेट्स जो होते हैं चारों के चारों, ये जमीन से बने होते हैं। इनके पास क्या होती है? जमीन होती है। और ये सारे प्लैनेट्स किसके बने होते हैं? गैस के बने होते हैं। क्यों? अगर मैं इसके ऊपर पैर रखूं इन चारों प्लैनेट्स के, तो यहाँ पर मेरा पैर टिक जाएगा, और अगर इन चारों प्लैनेट के ऊपर मैं पैर रखूं तो मैं पैर रखूंगा नीचे दूसरे प्लैनेट के नीचे दूसरे सिरे से बाहर निकलूंगा मैं। तो इससे पता लगता है कि जो प्लैनेट्स हैं गैस के बने हुए हैं और ये जो क्या है मिट्टी जमीन के बने हुए हैं। यही बताना चाह रहा है आपको ये प्लैनेट्स वाला टॉपिक। चलिए देखते हैं। There are the total eight planets in the solar system. The planets are divided into two groups, inner planets और आउटर प्लैनेट्स। आगे है इनर प्लैनेट्स में कौन कौन आते हैं? मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स। ये किसके होते हैं? टेरेस्ट्रियल मतलब जमीन के बने होते हैं। रॉकी मतलब पत्थर के बने होते हैं। ये डेंसर होते हैं मतलब ये गाढ़े होते हैं। भैया हवा गाड़ी होगी या मिट्टी गाड़ी होगी? मिट्टी गाड़ी होगी ऑब्वियसली। तो ये कौन से होते हैं? डेंसर मतलब गाढ़े प्लेनेट होते हैं। Have a shorter period of revolution. अब भाई मैं हूं मान लो सन, मेरे सामने एक बंदा यहाँ खड़ा है, एक बहुत दूर खड़ा है, मेरे चारों तरफ चक्कर कौन जल्दी लगा लेगा? जो मेरे पास खड़ा है। तो ये अंदर वाले जो चार प्लैनेट्स होते हैं ये सूर्य के पास होते हैं, तो ये जल्दी चक्कर लगा लेंगे इसका, तो इनका टाइम शॉर्टर पीरियड होता है। और जो बाहर वाले प्लैनेट्स होते हैं उनका लॉन्गर होता है। इनके चारों के नाम, इनको गैस जाइंट्स बोलते हैं, गैसेस प्लैनेट्स बोलते हैं, और इनका रिवोल्यूशन क्या होता है? ज़्यादा होता है। जुपिटर होता है सबसे बड़ा प्लैनेट हमारे solar system का। हमारे solar system का सबसे बड़ा प्लैनेट का नाम क्या है? जुपिटर है। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए मैं बता देता हूँ, मुझे लग रहा है कि मुझे लगता है, जो मुझे लगता है प्लैनेट्स के बारे में तो सबने छठी क्लास से पढ़ा है, ज्योग्राफी में भी पढ़ा है, साइंस में भी पढ़ा है, और जो हो सकता है मैं जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये आपको पहले से पता हो, बस एक तरह से मान लो रिवीजन हो रहा है आपको, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स जानने को मिले होंगे आज, जैसे कि टेम्परेचर हो गया, सन के सरफेस का नाम हो गया, फोटोस्फीयर, बस बाकी सब आपको लगभग सारी चीज़ें पता है मेरे मुताबिक। तो ध्यान से पढ़िए, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, फिजिक्स का कोई बहुत बड़ा मोमेंटम फोर्स न्यूटन के चैप्टर नहीं है, थियोरेटिकल है, वन लाइनर चीज़ें हैं जो बड़े प्यार से समझ समझ के याद हो जाती हैं। नोट्स बनाने हैं प्यारे प्यारे कॉपी में और याद करना है बस, ठीक है।
चलो मरकरी, मरकरी प्लैनेट्स की प्रॉपर्टी पढ़ते हैं। क्या मरकरी के बारे में कुछ क्या खास बातें हैं जो हमारे एग्जाम में आ सकती है? मरकरी हमारे सन के सबसे क्लोज होता है। ये ऑर्बिट भी सन की सबसे, मतलब सन के चारों तरफ चक्कर लगा सबसे जल्दी लगाएगा क्योंकि सन के सबसे पास है। अगला है इसके पास कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं होता, इसके पास ना हवा होती है, ना वायु होता है, ना पानी, पानी होता है, कोई भी वायुमंडल नहीं होता है। Rotation period is longer than orbital revolution period, no नेच, मतलब इसका अर्थ यह है जितनी जल्दी ये अपने अक्ष पे घूमता है उससे जल्दी ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा लेता है। जैसे हमारी पृथ्वी चौबीस घंटे में अपने अक्ष पर घूमती है, लेकिन और सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ दिन लेती है, लेकिन इसमें ये अपने अक्ष पर लेट घूमता है और सूर्य के चारों तरफ चक्कर जल्दी लगा लेता है। इसके पास कोई भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं होती, कोई भी चाँद नहीं है इसके पास, ये दुनिया में अकेला है, सिंगल है। और जिसकी लाइफ अच्छी है वो होता है मिंगल, यानी कि पृथ्वी के पास क्या है, खुद का चाँद। इस प्लेनेट के पास खुद का चाँद नहीं है। इस पर कुछ हमने मिशंस भेजे हैं, कुछ मिशंस भेजे हैं जैसे हमारे नासा वगैरह ने। मिशंस के नाम है मरीनर, मैसेंजर, बेपी कोलम्बो, अपकमिंग ये बेपी कोलम्बो है। और जो मरकरी होता है उसको हम सनराइज और सनसेट के समय पृथ्वी से भी देख सकते हैं। बहुत ही आसान से पॉइंट है, चलिए आगे चलते हैं। वीनस के बारे में जानते हैं कुछ पॉइंट। पहला पॉइंट है वीनस का, एक सेकंड रुकिएगा छात्रों, क्या अब दिख रहा है सही? हाँ, अब ठीक है, थोड़ा रुकिए एक सेकंड। चलिए वीनस को बोलते हैं अर्थ का twin. Venus is the twin sister of earth. देखने में, वजन में, साइज में लगभग अर्थ जैसा होता है, इस वजह से इसको क्या बोलते थे, अर्थ का जुड़वा ग्रह या अर्थ की जुड़वा बहन। ये इसका longest rotation period of any planet, हमारे सौरमंडल में सूर्य के सबसे ज्यादा देर में चक्कर लगाता है वीनस। अगला है rotation period is longer than its orbital period, मतलब सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाता है उससे भी ज्यादा कम समय में ये अपना चक्कर खुद के अक्ष पर पूरा कर लेता है। ये हमारे सौरमंडल में सबसे गर्म प्लेनेट होता है। अब मुद्दा उठता है, सूर्य के सबसे पास तो हमारा मरकरी है, तो वो हॉटेस्ट प्लेनेट क्यों नहीं है, वीनस क्यों है? क्यों? देखो मरकरी के पास कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं होता है, तो उसके पास जब भी कोई हीट जाती है तो वो टकराकर वापस चली जाती है। वीनस के पास एटमॉस्फेयर होता है, इसके पास ग्रीन हाउस गैसेज होती हैं, मतलब इसके पास पोल्यूशन वाली गैसेज होती हैं। तब इसके बाद जब सूरज की हीट आती है ना, तो सारी जो पोल्यूशन वाली गैसेज होती हैं हीट को कर लेती है कैप्चर, और जब वो हीट को कैप्चर कर लेती है ना तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है। जैसे हम बोलते हैं कि गर्मियों में काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। क्यों नहीं पहनने चाहिए? क्योंकि काले कपड़े क्या करते हैं, हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, और हम काले कपड़े पहनेंगे तो हमको और गर्मी लगेगी। तो ऐसे ही जो हमारा वीनस है उसके पास होता है एटमॉस्फेयर ग्रीन हाउस गैसेज, जो हीट को पकड़ लेती है और उसका टेम्परेचर बढ़ा देती है। ठीक है, इसका डेंस एटमॉस्फेयर होता है, गैसेस से बना, केमिकल से बना। <clears throat> और उनमें केमिकल कौन कौन से होते हैं? सल्फ्यूरिक एसिड के क्लाउड होते हैं, मतलब पोल्यूशन वाले गैसेस होते हैं। ये सन के चारों तरफ क्लॉक वाइज पोजिशन में घूमता है। बाकी जो प्लैनेट्स होते हैं वो घूमते हैं एंटी क्लॉक वाइज सन के चारों तरफ, और ये घूमता है क्लॉक वाइज। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन पेपर में आ सकता है कि जो वीनस है हमारे सन के चारों तरफ कौन सी डायरेक्शन में घूमता है, क्लॉक वाइज। आगे चलते हैं, इसको हम ये भी बोलते हैं it is the second brightest natural object in the night sky after moon. हमारी पृथ्वी से हम इसको देख सकते हैं चांद के अलावा। चांद तो सबसे चमकदार है ही रात को, लेकिन दूसरा सबसे चमकदार वस्तु क्या है? वीनस। इसको हम मॉर्निंग का स्टार और इवनिंग का स्टार भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चमकदार होता है और इसको हम पृथ्वी से देख सकते हैं सुबह के समय भी और शाम के समय भी, चांद के अलावा। तो इस वजह से हमने इसको क्या बोल दिया, मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार। ये वाला पॉइंट हो गया है। इसके पास भी कोई चांद नहीं होता, वीनस के पास भी खुद का चांद नहीं होता है। First planet visited by the a spacecraft, Venus के पास ही हमने सबसे पहले स्पेसक्राफ्ट भेजा था, मंगल के पास नहीं भेजा था हमने, वीनस के पास भेजा था हमने सबसे पहला स्पेसक्राफ्ट। आगे है spacecraft to Venus are Mariner two, Venera seven, Magellan, ये सारे नासा ने वहां पर स्पेसक्राफ्ट भेजे हैं उसकी रिसर्च करने के लिए। अगला प्लेनेट है अर्थ। अर्थ के बारे में क्या ही बताऊं, सबको ही पता है, फिर भी एक बार बता देता हूँ। अर्थ ही हमारे सौरमंडल में ऐसा प्लेनेट है जिसके पास लाइफ है, जिसके पास पानी है, ग्रीन कलर का होता है, गैसेज होती हैं, हाइड्रोजन ऑक्सीजन वगैरह होता है। ये सन के चारों तरफ घूमता है। कितने दिनों में? लगभग तीन सौ पैंसठ दिनों में। इसका खुद का चक्कर चौबीस घंटे का होता है, लगभग होता है। इसके पास एटमॉस्फेयर भी होता है जिससे जो हमको बाहरी वस्तुओं से बचाता है। इसके पास खुद का चांद भी होता है। मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है। चलिए पहला पॉइंट पढ़ते हैं। इसके पास लाइफ होती है, इसके पास तीनों चीज़ें होती है पानी की, सॉलिड लिक्विड गैस। इसके पास गैसेज होती हैं एटमॉस्फेयर में, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन, जो लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इसको अपने अक्ष पर घूमने के लिए लगभग चौबीस घंटे लगते हैं। मेन है तेईस आवर छप्पन छप्पन मिनट। इसको सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ पॉइंट छब्बीस दिन लगते हैं, जिससे लीप ईयर बनता है। सभी को पता है। ये पॉइंट छब्बीस हम चार साल बाद जोड़ देते हैं, तो चार साल बाद एक दिन और जुड़ जाता है हमारे solar system में। तो एक साल, चार साल बाद एक साल ऐसा आता है जिसमें बोलते हैं तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, उसको बोलते हैं लीप ईयर। और उससे पहले वाले सालों को हम मानते रहते हैं तीन सौ पैंसठ दिन। इसके पास ओजोन परत होती है जो हमको यूवी रेज से बचाती है सन की अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी किरणों से। इसके पास मून नाम का एक नेचुरल सैटेलाइट होता है, खुद का चांद होता है। ये सिंगल नहीं है, ये मिंगल है।
अगला पढ़ते हैं मार्स। मार्स के बारे में, मार्स के बारे में बता देता हूँ रफली। मार्स को लाल प्लेनेट भी कहते हैं क्योंकि इसके पास आयरन ऑक्साइड होता है। आयरन ऑक्साइड का मतलब होता है जंग। हमारे लोहे पर जंग लगता है वो किस कलर का होता है? लाल ब्राउन कलर का। तो पूरा मार्स प्लेनेट किससे बना होता है? जंग से बना होता है, आयरन ऑक्साइड से बना होता है। इसके पास दो चांद होते हैं, फोबोस और डीमोस। इसके पास सबसे बड़ा पर्वत होता है जिसको ओलंपस बोलते हैं। और इसके पास हमने स्पेसक्राफ्ट भेजे हैं और ये ऐसा प्लेनेट है जहाँ पर हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो जीवन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए पढ़ते हैं पहला point. It is known as the red planet क्योंकि इसके पास क्या होती है? Iron rich red soil. Red planet का मतलब लाल ग्रह बोलते हैं क्योंकि इसकी जो मिट्टी है वो किससे बनी होती है? जंग से। और जंग को इंग्लिश में बोलते हैं आयरन ऑक्साइड। अगला है despite its red colour it's it is cold because it has lost most of its atmosphere. मंगल चाहे लाल कलर का देखने में क्यों ना हो, लेकिन ये क्या होता है? ठंडा। ठंडा क्यों होता है? क्योंकि इसके पास कोई भी वातावरण नहीं होता है। जब इसके अंदर सूरज की गर्मी जाती है वो टकरा कर वापस आ जाती है। गर्म रहने के लिए किसी भी प्लेनेट को क्या चाहिए? एटमॉस्फेयर। और इसके पास एटमॉस्फेयर नहीं होता है। इसके पास दो चांद होते हैं। हमारी पृथ्वी के पास तो एक चांद है, इसके पास कितने चांद है? दो चांद है। और उन दोनों चांदों का नाम क्या है? फोबोस और डीमोस। फोबोस और डीमोस। अगला पॉइंट है it has polar ice caps and traces of sub terrestrial liquid water has been found. इसके पास पानी पाया जाता है। जैसे हमारे पास नॉर्थ पोल और साउथ पोल होते हैं, इसके पास भी पोलर आइस पाई जाती हैं। मतलब जो पोल्स होते हैं उस पर आइस की परतें मिली हैं और पानी की भी कुछ सबूत मिले हैं। अगला पॉइंट है it has the largest known volcano and second tallest mountain in the solar system का कॉल्ड माउंट ओलंपस। ये माउंट है बच्चों, हमारे solar system का सबसे बड़ा पर्वत इसी ग्रह के पास है, माउंट ओलंपस नाम है। <clears throat> और हमारे पृथ्वी के सबसे बड़े पर्वत का नाम क्या है? Mount Everest. माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई लगभग आठ किलोमीटर है और माउंट ओलंपस की ऊंचाई कम से कम चौबीस किलोमीटर है। आगे चलते हैं। स्पेसक्राफ्ट कौन कौन से भेजे गए हैं मार्स पर, मंगल ग्रह पर? हमने, हमारे नासा ने कौन कौन से भेजे गए हैं? Mariner four, दो हज़ार एक Mars Odyssey, Mars orbiter mission जो इंडिया ने भेजा है, मार्स ऑर्बिटर मिशन। अगला है मेविन। ठीक है जी, आगे चलते हैं जुपिटर। जुपिटर आ गया। बाकी हमने अब सारे टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स के बारे में पढ़ लिया है, ज़मीन वाले प्लैनेट्स के बारे में पढ़ लिया है। अब हम पढ़ना शुरू करेंगे गैसियस प्लैनेट्स के बारे में। जुपिटर, जुपिटर के बारे में पहला पॉइंट है it is the largest planet of our solar system. ये हमारे solar system का सबसे बड़ा प्लैनेट है Jupiter, Jupiter, Jupiter. <clears throat> It has two and half times the mass of all other planets put together. मतलब it has the two and half times the mass of, मतलब कहने का अर्थ यह है कि अगर इसको ये सारे प्लैनेट्स का वजन जोड़ दिया जाए और इसका वजन जोड़ दिया जाए तो ये लगभग ढाई गुने के बराबर होगा। अगला पॉइंट है it is a gas giant. ये गैस का बना हुआ गोला है जो किससे बना हुआ है? हाइड्रोजन और हीलियम से, विद नो डेंसिबल सॉलिड सरफेस, मतलब इसके पास कोई भी ऐसा सॉलिड सरफेस नहीं है जिस पर कोई इंसान टिक सके, कोई मशीन टिक सके। ये किसका बना हुआ है? पूरा का पूरा गैस का बना हुआ है। कौन कौन सी गैस? हाइड्रोजन और हीलियम गैस का। अगला है has a giant storm 3 times the diameter of earth. इतना बड़ा प्लेनेट है, इसके पास एक तूफान चल रहा है, गोल गोल घूमता रहता है इस प्लेनेट पर। जैसे कि ये जुपिटर है, इसके चारों तरफ ऐसे एक स्टॉर्म घूमता रहता है, ठीक है। और इस स्टॉर्म को ही क्या बोलते हैं, 1831 से घूम रहा है, इसको बोलते हैं ग्रीन रेड स्पॉट। और हमें दूर से देखने में लगता है कि इस पर धब्बा लगा हुआ है एक, ये तूफान है, चक्रवात है पूरे के पूरे प्लेनेट जुपिटर पर। आगे चलते हैं, has a faint ring around, इसके चारों तरफ छल्ले भी होते हैं, ठीक है। जैसे ये रहा प्लेनेट, इसके चारों तरफ होते हैं रिंग। अगला पॉइंट है इट हैज 67 मून्स। ये तो अब गलत हो गया है, इस प्लेनेट पर लगभग अब 90 प्लस मून है। और हमेशा हम इसमें एवरेज में लिखते हैं क्योंकि इस, इस वाले प्लेनेट से मून के क्वेश्चन नहीं आते हैं पेपर में, क्योंकि हमसे बहुत ज़्यादा दूर है, इसके मून घटते बढ़ते रहते हैं, डेली एक नया मून मिल जाता है हमें। पहले 67 थे, अब 90 प्लस मून हो गए हैं। <coughs> इसके पास हमने 4 लार्जेस्ट मून देख लिए हैं। पहले नाम है गैनीमीड, जिसको ढूंढा था गैलीलियो ने। गैनीमीड हमारे solar system का सबसे बड़ा चाँद है। दूसरा है द solar system मरकरी से भी बड़ा है, कैलिस्टो है अगला चाँद का नाम, दूसरे का नाम लो है, अगला नाम यूरोपा है जिसके पास वाटर की आइस है। जुपिटर पर हमने कौन कौन से मिशन भेजे हैं? गैलीलियो, जूनो, ये अब आने जाने वाले हैं। आगे चलते हैं सैटर्न। सैटर्न का मतलब होता है शनि ग्रह, शनि जो हमारे लोगों की किस्मत पर चढ़ता है हिंदुस्तान में। शनि के बारे में पढ़ते हैं। पहला point, it is the second largest planet in the solar system. ये हमारे सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा प्लेनेट है। It has density less than the water, पानी से हल्का होता है ये। मतलब अगर हम जाएँ और जाकर पूरे के पूरे शनि ग्रह को ऐसे उठा देंगे उंगली पे तो हम इसको उठा सकते हैं, इतना हल्का होता है। पानी की डेंसिटी से भी हल्का प्लेनेट होता है हमारा Shani. Has a band of concentric rings revolving around it made up of tiny rocks and pieces of ice. ये रहा हमारा शनि ग्रह, इसके चारों तरफ होते हैं 7 रिंग के छल्ले, जो किसके बने होते हैं? पत्थर के और आइस के। इसके पास भी लगभग, ये भी गलत हो गया है, इसके पास भी 90 प्लस मून्स हैं अब, ठीक है। गूगल चेक करो, कभी 140 दिखा देगा, कभी 90 दिखा देगा, कभी 110 दिखा देगा। अगला पॉइंट है मून्स ऑफ सैटर्न। सैटर्न के चाँद का नाम है टाइटन। टाइटन हमारे solar system का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। पहला सबसे बड़ा उपग्रह था गैनीमीड जो था जुपिटर का। जुपिटर सबसे बड़ा ग्रह, उसके बाद सबसे बड़ा उपग्रह। सैटर्न दूसरा सबसे बड़ा ग्रह, उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन। और टाइटन वही ग्रह है जिसको हम एवेंजर्स एंड गेम में मूवी में देखा हुआ है कि थैनोस कौन से ग्रह से आया था, टाइटन से आया था। टाइटन वही है, मार्वल वाले बेवकूफ़ नहीं बनाते हैं, लॉजिक से लेकर काम करते हैं।
अगला है, इसके पास आइस के वोल्केनोस पाए जाते हैं, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें रिया पाई जाती है। मिशन सैटर्न पर कौन कौन से भेजे गए हैं? कैसिनी ह्यूजीन्स, कैसिनी ह्यूजीन्स। अगला ग्रह है यूरेनस। अगला ग्रह क्या है? यूरेनस। यूरेनस अरुण, अरुण के बारे में पढ़ते हैं। अरुण को किसने ढूंढा था? It is discovered by Sir William Herschel. It is discovered by Sir William Herschel. इसको ब्लू ग्रीन प्लेनेट भी कहा जाता है। एक कलर कैसा होता है इसका? ब्लू ग्रीन होता है। ये हमारे solar system का थर्ड बिगेस्ट प्लेनेट होता है। अगला है, it is composed of hydrogen, helium, water, ammonia, methane. इसके पास कौन कौन सी गैसेस होती हैं? हाइड्रोजन, हीलियम, अमोनिया, मीथेन और पानी भी पाया जाता है हमारे यूरेनस पर। It is tilted sideways so that its poles lie where the most other planets have their equators. जैसे कि अर्थ मान लो ऐसे है, अर्थ का नॉर्थ पोल ये रहा, साउथ पोल ये रहा, और ये वाला प्लेनेट होता है यूरेनस ऐसे, इसका नॉर्थ पोल ये रहा, इसका साउथ पोल ये रहा, ठीक है। इसके चारों तरफ भी क्या होती है? छल्ले होते हैं, रिंग्स होती हैं। इसके पास सत्ताईस मून है, ये सही है। पांच मेन मून का नाम है मिरांडा, एरियल, अम्ब्रियल, टाइटेनिया और जी ओबेरॉन। इसके पास हमने कौन कौन से स्पेसक्राफ्ट भेजे हैं? वोएजर टू, वोएजर टू बहुत फेमस है, इसके ऊपर एक मूवी बनी है, ब्रैड पिट की मूवी बनी है, जब वो हमारे यूरेनस ग्रह पर जाता है। आगे चलते हैं, उसका नाम है ग्रेविटी मूवी का। नेपच्यून लास्ट ग्रह है हमारे इसका। नेपच्यून को डिस्कवर किया है हमारे mathematical predictions and disturbance in Uranus orbit, discovered by mathematical prediction and disturbance in Uranus orbit. ये हमको कब ढूंढा गया था? जब यूरेनस जब घूम रहा था ना हमारे सौरमंडल में, हमारे सन के चारों तरफ, तो उसको बीच में कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस आ रहा था, और वो डिस्टर्बेंस कौन बना रहा था? हमारा नेपच्यून बना रहा था, तो जब ढूंढा गया था। First proposed by Alexis Bouvard and it is first observed by John Galley. हमारे एलेक्सिस बोवियार्ड ने ये बताया कि कुछ ना कुछ यूरेनस के रास्ते में आ रहा है, क्या है वो घूम रहा है, और उसको डिस्कवर्ड ऑब्जर्व किसने किया था? जोनन गैलिन ने। सोचा, अंदाजा लगाया इसने, ढूंढा उसने। अगला है, it is the farthest planet from the sun. ये हमारे सन से सबसे दूर का प्लेनेट है। It is primarily composed of hydrogen, helium, nitrogen, water, ammonia और मीथेन। ये इन इन चीज़ों से मिलकर बना है। It is blue in colour because of methane. इसके पास मीथेन गैस होती है तो उसका कलर कैसा हो जाता है? ब्लू हो जाता है। आपने ये नहीं पूछा कि भैया यूरेनस पर भी तो मीथेन गैस थी, उस पर कम मात्रा में थी, इसके पास ज़्यादा मात्रा में है, तो उसका कलर कैसा हो जाता है? ब्लू हो जाता है। Has the storm called great dark spot. इसके ये रहा प्लेनेट, इस पर भी एक चक्रवात घूमता रहता है जो किस कलर का होता है? डार्क कलर का होता है। इस वजह से इसको क्या बोलते थे? Great dark spot. इसके पास भी चौदह मून है जो हमने अब तक ढूंढ लिए हैं। ट्रिटोन इस, इसमें सबसे बड़ा चांद, इसका नाम है ट्रिटोन। और इसके पास भी हमने कौन सा भेजा है? स्पेसक्राफ्ट वोएजर टू। अगला पढ़ते हैं प्लूटो के बारे में। ये पहले नोवा प्लेनेट होता था, इसको हटा दिया गया क्योंकि ये बहुत छोटा है और ये बहुत ही ठंडा होता है। इसके पास भी पांच मून है, बहुत ज़रूरी नहीं है वैसे हमारे syllabus में आने नहीं है बिल्कुल भी, थोड़ा यूपीएससी लेवल का डाल दिया है, आने नहीं है, ज़रूरत नहीं है पढ़ने की। फिर भी अगर किसी को पढ़ना हो वीडियो पीछे करके पढ़ लेना।
आगे पढ़ते हैं एस्टेरॉइड्स के बारे में। एस्टेरॉइड्स क्या होते हैं? ये बिल्कुल प्लेनेट जैसे होते हैं, लेकिन ये साइज में बहुत छोटे होते हैं। ये भी सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। ये स्फेरिकल नहीं होते, टेढ़े मेढ़े होते हैं, ठीक है। साइज छोटा होता है, टेढ़े मेढ़े होते हैं, लेकिन हमारे प्लैनेट्स क्या होते हैं? लगभग गोल होते हैं। ये भी सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। ये कहाँ पाए जाते हैं? मार्स और जुपिटर के बीच में। जो दो प्लैनेट्स हैं ना, मार्स और जुपिटर, मार्स और जुपिटर, इसके बीच में मैंने एस्टेरॉइड बेल्ट बनाई है, यहीं से पाए जाते हैं एस्टेरॉइड्स, ठीक है। The largest asteroid in the हमारी एस्टेरॉइड बेल्ट में सीरीज, सबसे बड़ा एस्टेरॉइड कौन सा है हमारे ब्रह्मांड में, हमारे solar system में? सीरीज। आगे चलते हैं मीट्रोइड्स के बारे में। Meteors are form due to the collision between the asteroids. Meteors छोटे पत्थर होते हैं, दो एस्टेरॉइड टकराए और एक जो नया टुकड़ा बना उसको क्या बोल दिया हमने? Meteors. They are fragments of rocks floating about the space. ये रॉक के मतलब पत्थर के छोटे छोटे हिस्से होते हैं जो हमारे स्पेस में घूमते रहते हैं। Sometimes they come to across earth and fall into the earth atmosphere, that's when they become meteors and shooting stars. जब हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसते हैं ना ये, तो अर्थ का एटमॉस्फेयर इनको जला देता है, हमारे पृथ्वी तक आते आते जल जाते हैं, राख हो जाते हैं और हमारी पृथ्वी तक आ नहीं, आ नहीं पाते। और रात को जब हम आसमान में देखते हैं तो हमको लगता है कोई तारा टूट रहा है, क्योंकि जब हमारे एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं तो जलने लगते हैं। तो हमको क्या लगता है कि टूटता तारा, हमने इंसानों ने इसका नाम क्या रख दिया? टूटता तारा। आगे बढ़ते हैं। Most of these meteors can reach earth surface and burn up into the atmosphere due to the friction with air. अभी बताया एटमॉस्फेयर में घुसते हैं, एयर की मदद से फ्रिक्शन होता है और ये जल जाते हैं। आगे चलते हैं। The meteors that do reach the earth surface are known as the meteoroids. और जो मीटियोर्स हमारी अर्थ के सरफेस तक पहुंच जाते हैं, टकरा जाते हैं, गड्ढा बना देते हैं टकरा कर, उनको मीटियोरॉइड्स बोलते हैं। लास्ट पॉइंट, कॉमेट्स। कॉमेट्स किससे बने होते हैं? टाइनी आइसी रॉकी बॉडीज, ये आइस और रॉक से मिलकर बने होते हैं और ये बिल्कुल गोल गोल घूमते हैं अराउंड द सन, ये भी सन की चारों तरफ घूमते हैं। When they pass close to the sun they water and gases heat up. अब मान लो भैया ये रहा सन और ये रहे कॉमेट्स, ये सन के चारों तरफ घूम रहे हैं। जब सन से इनको हीट मिलती है ना तो पिघलने लगते हैं। जो उनकी गैसेज होती हैं, जो उनका वाटर होता है या आइस होती है, जो उनकी आइस होती है वो पिघलने लगती है। वो किसमें बदल जाती है? भाप में बदल जाती है, वेपर में बदल जाती है। आगे है, this leads to the formation of tail behind the rocky core into the direction of opposite to the sun. अब भैया मान लो ये ऐसे घूम रहे हैं, ये रहा कॉमेट, अब भाई पिघल गया इसका सारी गैस वैस पानी, तो पानी पीछे की तरफ जाएगा, तो हमको क्या लगेगा कॉमेट्स के पीछे क्या बन गई है? पूंछ बन गई, जैसा आपको दिख रहा है। ये रहा कॉमेट, कॉमेट की पूंछ। आगे most famous, famous comets is Halley's comet which is reappear every 75 to 76 years. हमारे संसार में सबसे फेमस कॉमेट कौन सा है?
सबसे फेमस कॉमेट कौन सा है? हेलिस कॉमेट। ये एक डोरेमोन के एक एक एपिसोड में भी आया था, जब नोबिता डोरेमोन की टाइम मशीन लेके पास्ट में गया था हेलिस कॉमेट को देखने के लिए। ठीक है, लास्ट हमारे उसमें कब दिखाई दिया था पृथ्वी पर? 1986 में। अब दोबारा कब दिखाई दिया, दिया जाएगा? लगभग दो हज़ार इकसठ या बासठ में। ठीक है, छिहत्तर साल में, पिछहत्तर साल में एक बार पृथ्वी पर दिखाई दिया जाता है। ठीक है बच्चों, तो इसी के साथ हमारा चैप्टर solar system क्या होता है खत्म होता है। बहुत ही आसान चैप्टर है, बहुत ही ईजी चैप्टर है। कोई भी अगर समस्या हो, दिक्कत हो, हम आपके सॉल्यूशन के लिए बैठे हैं। नहीं तो कोई इतना बड़ा चैप्टर नहीं है, कोई इतना खास चैप्टर नहीं है, थ्योरेटिकल है, वन लाइनर क्वेश्चन है। पढ़िए, समझिए, बहुत आसानी समझ में आ जाएगा। वीडियो को दोबारा देखिए, नहीं कोई दिक्कत आती है, बाकी पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। तो इसी के साथ चलिए, धन्यवाद, बाय बाय, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में।